वेल्कम बैक अव्रिवान पाइटन लेक्टर नबर फॉर आइडिल आईडी ये आज का बारा टॉपिक है बेराद हमें माजश रहा पुराइं कुक्ली स्टार्ट करते हैं देखते हैं ये क्या है ये बैसिकली आपके पास एक इंटीग्रेटेड डिवलेप्मेंट इन्वार् कैसे करना है आपने सर्च पर जाना है और यहां लिखना है आईडल तो आप देख सकते हैं यहां पे एक सौफ़ेर आया हुए आपका भी आया होगा जैसी पाइटन आपने इस्टाल की थी यह आज आता है आप इसको क्लिक करें एक इन्वार्मेंट डोड होगा आपके सामन लेकिन अगर आप अपना खुद का कोट स्टार्ट करना चाहते है तो आप जाएं फाइल पे न्यू फाइल यह आगया आपके पास पूरा एक अलग इन्वार्मेंट इसमें आपके पहले सेफ कर लेता हूँ अपने कोट को सेव एस अच्छा यह कि आप पहले सेफ कर लिया क आप सिर्फ नाम दें सेफ करें सेफ हो चुका है सेकेंड प्रोग्राम डॉट पी वाई अब मैं एक काम करता हूँ मैं अब लिखता हूँ प्रिंट करो हेलो वर्ल अगें तो मैंने अपना कोड लिख दिया और आप नोटिस करेंगे हैं यहाँ पे मुझे कुछ हल्प ही मिल रही है प्लस मुझे यहाँ पे कुछ कलर्स मिल रहे हैं जैसे यह किसी और कलर का होगी है यह ग्रीन कलर होगी है नोट पैड में यह नहीं था यह जो सेकंड प्रोग्राम के साथ एक स्टैरिक आ गया है इट मींस कि यह अभी सेफ नहीं है इसको कंट्रोल एक से सेफ कर लेते हैं अब लास्ट ताम मैंने यह ब्लू विंडो उपन की थी यह राइट लिक किया था पर यह कमांड लिगी थी यहां कुछ भी करने की जूरत ही है आप सिंप्ली जाएं रन पर और आपके पास लिखा है रन मॉड्यूल यह शॉर्टकट है आपके पास F5 इसको मैं क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि आपका प्रोग्राम जो है वो रन होके आपके सामने आ गया अब मैं कोई चेंजिस करता हूँ इस पे हेलो वर्ल अगें 1,2,3 and so on ctrl s, save, f5 अगर मैं कर दूँ मैं भी करता नहीं कोई recording में प्रोब्लम ना हो जाए सो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हेलो वर्ल अगें 1,2,3 भी आ गया सो आपका python ready हो गया है आपके लिए idle के through code करने के लिए यहाँ पे अपना code लिखें और f5 प्रेस करते हैं और आपका output जो हो आता जाएगा आपको इस blue window की भी जरूरत नहीं रही सो यह ज़्यादा better है as compared to notepad जो आपने process किया था but it's totally up to you कि आप किस तरीके से इसकी code करना चाहते हैं आज की lecture में इतना ही था बिलते हैं next lecture में तब तक के लिए thank you, allahafiz